हमारी इस दुनिया में 4 लाग से भी जादा पेड़ पौधों की किसमें पाई जाती हैं। जिन में से कुछ तो इतने जादा जीव हैं कि पहली बार देखने पर यकीन ही नहीं आता कि ऐसा भी मुम्किन है। अगर आप भी इन पौधों से अंजान हैं तो आईए आज हम बात करते हैं दुनिया के कुछ अजीवो गरीब पेड़ पौधों के बारे में जिने देखकर आप भी सूचने पर मजबूर हो जाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे चोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और वीडियो को लाइक करने में कंजूसी पिल्कुल ना करें। दोस्तो इस पेड का फल किसी दूसरे फल की तरह नहीं बलकि किसी लड़की की तरह दिखता है जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये पेड थाइलेंड में पाय जाता है इस पेड के पारे में कई सारी मानिताएं भी हैं अलग-अलग धर्म के लोग अलग-अलग आप से पेड की मानिता बताते हैं दरसल इस पेड के फल किसी न्यूड लड़की के जिस्म की तरह होते हैं कुद्रत के सनों के करिश्मे को देखकर हर कोई दंग रह जाता है नमबर टू टाइटन एरम दोस्तो इस पौधे को लोग कई सारे नामों के साथ याद करते हैं इस कई सारे लोग इसे अपने बगीचे में रखना भी पसंद करते हैं इसकी सबसे बड़ी बात ये है कि इसका फूल आट से दस सालों में सिर्फ एक बार ही खिलता है वो भी सिर्फ कुछी गंटों के लिए इस पौधे की एक खास बात ये भी है कि जब इसका फूल सूख जात दिखने में ये पौधा किसी आम पौधे की तरह ही दिखता है लेकिन इस पौधे में लगे फूल किसी नंगे इंसान की तरह दिखाई देते हैं ये पौधे इटली, स्पेन, जर्मनी, तुर्की और साउथ अफरीका में पाय जाते हैं ये पौधा 4000 फीट की उंचाई पर ही निकलता है दोस्तों ये पौधा दुनिया का सबसे खतरनाक पौधा है ये पौधा ना सिर्फ कीड़े मकोडों को, बलकि इनसान की उंगलियों को भी जठकर लेता है ये पौधा इंसान की उंगलियों को इतनी जोर से दबाता है कि उंगलियों से खोन बहने लगता है जैसा कि आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि कैसे इस पौधे ने इंसान की उंगली को दबा रखा है आप देख सकते हैं कि जैसे ही एक मक्की इस पौदे के अंदर आती है तो ये इस मक्की को अपनी कैद में ले लेता है अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये पौदे सिर्थ छोटे मोटे कीडे मकोडों को ही खाता होगा तो ऐसा बिलकुल नहीं है जैसा कि आप इस वीडियो क्लिप में देख सकते हैं कि कैसे उसने एक बड़े से मेड़क को भी अपनी कैद में ले लिया सच में दोस्तों ये पौदा बहुत ही खतरनाक होता है इसके बावजूद बहुत सारे लोग इस पौदे को अपने घर के कमरे में लगाना पसंद करते हैं ये एक नॉन वेजिटेरियन पौदा है जो कि अपनी सुराहीदार गर्धन में गरने वाले किसी भी जीव को अपने अंदर कैद कर लेता है दरαςल इसके अंदर किसी जीव के गरने के बाद अपने ऊपर लगी इस टोपी नुमापत्ती को ये बंद कर लेता है और उसके बाद इसका साइज कुछ इस तरह दिखाई देता है दोस्तो इसको देखकर अगर आपको किसी पोशीदा हत्यार की याद आ रही है तो जनाब आप बिल्कु सही समझ रहे हैं दोस्तो आज का वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपनी दोस्तों के साथ शेयर जरू करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलें मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में टिल दें टेक केर, कीव वाचिंग